क्या आप अपने कुंडली को रावण की तरह बर्बाद कर रहे हो? क्या आपको लगता है कि आपको एक बहुत ही ज़्यादा ताकतवर और शक्तिशाली कुंडली मिला है? इसका मतलब यह है कि आपके जीवन के अंत तक आपका कुंडली ताकतवर और शक्तिशाली ही रहेगा, कोई आपका कुछ नहीं बिगाड़ सकता। अगर आपको ऐसा लगता है कि आपका जो कुंडली है वो कहियों से ज़्यादा शक्तिशाली है और चाहे आप जो भी कर्म कर लो, अच्छे कर्म या बुरे कर्म, आपका जो कुंडली है वो शक्तिशाली ही रहेगा, तो आप गलत फहमी में जी रहे हो। और इस गलत फहमी को दूर करने के लिए मैं लाया हूँ ये अनोखा वीडियो जिसका नाम है are you damaging your own horoscope like Ravana, यानी कि क्या आप अपने कुंडली को खुद रावण की तरह बर्बाद कर रहे हो। क्योंकि इस वीडियो में मैं कुछ ऐसे सूत्र दूंगा, मैं कुछ ऐसी रहस्यों का खुलासा करूंगा जिससे आपको पता चल जाएगा कि आप कहाँ गलतियां कर रहे हो, आपको कैसे खुद को सुधारना है और आपको कैसे गलत मार्ग से सही मार्ग में वापस आना है, ठीक है। और ये जो वीडियो है ये सिर्फ उन लोगों के लिए नहीं है जो शक्तिशाली है, ताकतवर है और वो अपने कर्मों से, अपने फ्री विल से अपना लाइफ खुद ख़राब कर रहे हैं। ये सभी के लिए है जो जानना चाहते हैं कि वो क्या गलतियां हैं जिसे करके हम अपने कुंडली को ख़राब करते हैं, डैमेज करते हैं, बर्बाद करते हैं, ठीक है। तो सबसे पहले मैं शुरू करना चाहूँगा ये बोल के कि पूर्व पुण्य नाम का एक चीज़ है, ठीक है। पूर्व पुण्य का मतलब है कि आपने अपने पिछले जन्म में कितना तपस्या किया, कितना सैक्रिफाइस यानी कि बलिदान दिया, कितने त्याग किए, और उस तपस्या से, उस बलिदान से इस जन्म में आपको क्या मिला, वो कौन से ग्रह है जो आपके कुंडली में हमेशा अच्छे बैठे हुए हैं, उच्च के बैठे हुए हैं, अपने ओन साइन में स्वराशि के हैं या मूल त्रिकोण के हैं, ठीक है। तो ये जो ग्रह है ये तो आपको पूर्व पुण्य से मिल गया कि मान लो आपका शनि उच्च का है, केंद्र में शश महापुरुष नामक योग बना रहा है, आपका बृहस्पति उच्च का है, गज केसरी योग बना रहा है चंद्र के साथ, और आपका शुक्र उच्च का है, मालवीय योग बना रहा है। तो आपके कुंडली में बहुत सारे राजयोग है, विपरीत राजयोग है, पंच महापुरुष योग है, नीच भंग राजयोग है, बहुत सारे राजयोग है, ठीक है। तो ये जो आपको मिला ना, ये आपको मिला है पूर्व पुण्य से। दैट मीन्स आपने आपके पिछले जन्म में जो जो अच्छे काम किए, जो जो तपस्या किया, उसका नतीजा है कि अभी आपको इस जन्म में शुरुआत में ही एक भरा हुआ कप मिल गया जिसमें चाय या पानी भरा हुआ है, आपको उठा के पीना है, ठीक है। और कई लोग हैं जो थोड़े बहुत डिफ़िकल्ट हॉरोस्कोप में जन्म लेते हैं, यानी कि Kundli में ग्रह नीच के हो जाते हैं, दुस्थाना में चले जाते हैं, बुरे ग्रह ग्रहों के दृष्टि में पड़ जाते हैं या बुरे ग्रहों के साथ कंजंक्ट होके बैठ जाते हैं, यानी कि एक ही घर में बुरे ग्रहों के साथ यानी कि मैलेफिक्स के साथ एक साथ बैठ जाते हैं। तो ये जो प्लेसमेंट है ये पहले से तकलीफ देना शुरू कर देता है, ठीक है। अब मान लीजिए कि आप साइकिल चला रहे हो, ठीक है, तो एक साइकिल को आप जब बहुत तेज़ी से पेडल करोगे, पेडल करोगे, पेडल करोगे और मान लो कि आप एक 30 किलोमीटर के स्पीड तक पहुंच गए, उसके बाद अगर आपने पेडल करना बंद भी कर दिया फिर भी आपका साइकिल चलता जाएगा, लगभग एक डेढ़ किलोमीटर तक वो चला जाएगा अगर रास्ता स्ट्रेट है, स्लोप नहीं है। जहाँ डिफ़िकल्टी आई आपका साइकिल रुक जाएगा, ठीक है। तो ये जो आप पेडल कर रहे हो और आपका साइकिल जा रहा है, पेडल करने को रोकने के बाद भी ये पूर्व पुण्य है कि आपने पिछले जन्म में कुछ अच्छे कार्य कर लिए जिसके वजह से आपका गाड़ी चलता जा रहा है, ठीक है। बट अगर आपने आपके साइकिल के हैंडल बार को किसी गलत तरीके पे मोड़ दिया, यानी कि अगर आपने अहंकार में पड़ के, गुस्से में आके, ईर्ष्या करके, ठीक है, किसी भी गलत किस्म का एक वासना को लेके आपने एक गलत राह पकड़ लिया जीवन में, आप करप्शन की तरह चले गए, आप लोगों को बर्बाद करना शुरू कर दिए, आप पैसा छीनना शुरू कर दिए, आप ब्लैक मनी लेना शुरू कर दिए, तो ये सारी चीज़ें जब आप कर रहे हो, आपका साइकिल तो जा रहा है पर आपने उसको स्टीयर कर दिया गलत रास्ते में, ठीक है। जब तक वो एनर्जी है, यानी कि जब तक वो पिछले जन्म का तपस्या है, वो आपको सपोर्ट करता जाएगा, आप जाते जाओगे, आपको लगेगा कि कोई मुझे छू नहीं सकता। जैसे ही आपका वो कार्मिक रिपोसिटरी, यानी कि जैसे ही आपका वो पूर्व पुण्य खत्म, आप भी खत्म, क्योंकि हम सभी इन नवग्रहों के अधीन है। ये नवग्रह हमें एक दुर्ग में यानी कि एक जेल में रखते हैं, जिनकी अधिष्ठात्री देवी माँ दुर्गा है, okay, the goddess of the fortress, ठीक है। तो सबसे पहले आप अपना Kundli खोलो और Kundli में देखो कि आपके कौन से कौन से ग्रह उच्च के बैठे हुए, अच्छे बैठे हुए, ठीक है। अब आपको पता चल गया कि आपका सूर्य सिंह राशि का है और आपका जो बृहस्पति है वो उच्च का है, आपका जो शनि है वो मकर राशि का है और आपका जो मंगल है वो मेष राशि का है। तो सारे ग्रह या तो उच्च के हो गए या स्व क्षेत्र में चले गए, दे आर स्ट्रांग, ठीक है।
अब आपको कमी तो नहीं है प्लैनेट का, ठीक है, वो जो बेसिक सिग्निफिकेटरी एनर्जी है, मंगल अच्छा है तो प्रॉपर्टी, भुजबल, भाइयों का सपोर्ट आपको मिलता जाएगा। शनि अच्छा है तो आपके नीचे जो काम करने वाले लोग हैं वो आपका सम्मान करेंगे, आप जो बोलेंगे वो सुनेंगे, ठीक है। बृहस्पति उच्च का है तो सही समय में सही ज्ञान आपको मिलेगा, ठीक है। ये सारे ठीक है, पर मान लीजिए कि राहु एक गलत नक्षत्र में चला गया, एक गलत घर में चला गया और वो आपको गलत चीज़ें करने के लिए मजबूर कर रहा है, जैसे कि छठे घर का राहु, अष्टम घर का राहु, दशम घर का राहु, ठीक है, तीसरे घर का राहु। ये जो राहु है ये अब चीज़ों को अपने भुजबल से या अपने पराक्रम से पाने की कोशिश करना चाहता है, ठीक है, क्योंकि राहु एक ऐसा ग्रह है जो अपने आशा को पूरा करने के लिए वो गलत रास्तों का भी चयन कर लेता है, ठीक है। तो आपके पास अभी सारे ग्रह जो है उच्च के हैं और आपका जो राहु है वो आपको गलत दिशा में लेके जा रहा है, वो आपके सर के ऊपर हावी है। मान लीजिए कि राहु चंद्र को देख रहा है या चंद्र राहु के नक्षत्र में चला गया, तो हमेशा लगेगा कि मैं नियमों को तोड़ूं, नियमों को मरोड़ूं, लोगों को करप्ट करके अपना काम निकाल लूँ, ठीक है, और जो चाहूँ वो करूँ, मुझे कोई नहीं छू सकता। ये राहु का स्वभाव है, ठीक है। तो आपका राहु आपको गलत तरीके में लेके जा रहा है, ठीक है। अब आप आपके कुंडली में जो पावरफुल ग्रह है, आप उसके कारक तत्वों को अगर अब्यूज करना शुरू कर दोगे तो आपका कुंडली वीक होना शुरू हो जाएगा। यानी कि आपका मंगल उच्च का है, आपके पास मसल पावर है, मैन पावर है और आप डोमिनेट कर सकते हो, ठीक है। अब इस उच्च के मंगल के साथ आप लोगों को जाके बाहर प्रोटेक्ट करोगे या आप लोगों को धमका के, हड़का के पैसा वसूल करोगे अपना घर, अपना मकान, अपनी गाड़ियां बनाने के लिए, तो आपने मंगल के कारकत्व को खराब कर दिया। और जो आपने मंगल के सिग्निफिकेशन यानी कि बेसिक कारकत्व को खराब कर दिया, तो ये मंगल उच्च का रह के भी उच्च का नहीं रहेगा, बिकॉज ये आपको नेगेटिव रिजल्ट देना शुरू कर देगा। आप देखोगे कि आपको प्रॉपर्टी रिलेटेड प्रॉब्लम आना शुरू हो जाएगा, पुलिस आपके पीछे पड़ जाएंगी, सीबीआई आपके पीछे इन्वेस्टिगेशन करना शुरू कर देगा, ठीक है। और आपके जो शत्रु है वो धीरे धीरे करके गड्ढा खोदते जाएंगे कि ये कब फंसेगा, कब ये गड्ढे में गिरेगा और मैं इसके ऊपर चढ़ के बैठ जाऊंगा, ठीक है। तो आपने मंगल को, यानी कि आपके ग्रह में जो, आपके कुंडली में जो मंगल है जो बहुत शक्तिशाली है, उसको आपने ओवर यूज़ कर लिया और गलत तरीके से यूज़ कर लिया, क्योंकि मंगल मान लीजिए राहु के प्रभाव में आ गया, ठीक है, या बुध के प्रभाव में आ गया जो बुध खराब है, तो आपका जो विचार है मंगल को लेके वो गलत हो जाएगा और आप सोचेंगे यार मैं कुछ भी करके निकल सकता हूँ, मैं तो चलो एक बहुत बड़ा पुलिस ऑफिसर हूँ, कोई मुझे रोक नहीं सकता, कोई मुझे छू नहीं सकता, अगर मैं करप्शन कर लूँ तो भी कौन मुझे पकड़ेगा। तो ये गलत है। जब तक आपका वो पूर्व पुण्य का घड़ी चलता जाएगा तब तक आप चलोगे, जैसे वो घड़ी रुक गया आप भी रुक जाओगे। ऐसा कोई नहीं है जो सिस्टम के ऊपर जाके गलती करके बहुत दिन तक जा सकता है, ठीक है। उसी तरीके से मान लीजिए कि आपके कुंडली में बुध उच्च का है। अब मरकरी जो है, बुध जो है, वो लॉजिकल रीजनिंग एंड थिंकिंग को रिप्रेजेंट करता है, ठीक है, बैंकिंग को रिप्रेजेंट करता है, कैलकुलेशन को रिप्रेजेंट करता है, पॉलिटिकल चीज़ों को रिप्रेजेंट करता है, कूटनीति को रिप्रेजेंट करता है, चाणक्य नीति को बुध रिप्रेजेंट करता है। अब आपके पास बुध उच्च का है और उच्च बुध के ऊपर बृहस्पति का एस्पेक्ट है, तो आपका जो दिमाग है वो पचास लोगों से भी ज़्यादा तेज़ है। आप ऐसे कैलकुलेशन कर लेते हो, ऐसे भाषण दे देते हो। आप एक राजनेता हो और आप कभी भी शब्द को ढूंढते नहीं हो, आप, आपके अंदर से स्पीच निकल जाता है। तो पैसे को कैसे इन्वेस्ट करना है, कहाँ हटाना है, वो कौन से कौन से नीति है जिससे मैं करप्शन करके, स्कैम करके अपना पैसा निकाल सकता हूँ और किसी को पता भी नहीं चलेगा दस पंद्रह साल तक, तब तक तो मैं ही चला जाऊँगा। ये सारा बुद्धि जो है बुद्ध के पास है, ठीक है। पर आपका बुद्ध जो है, आप इसको गलत तरीके से यूज़ करना शुरू कर दिए। आप जो एनवायरनमेंट है, यानी कि जो भूमि है, जो वृक्ष है, पेड़ है, जो ग्रीनरी है, ये बुद्ध को रिप्रेजेंट करता है। जो बच्चे हैं, ये बुद्ध को रिप्रेजेंट करता है। आपने अगर कुछ ऐसा स्कैम किया कि आपने बहुत सारे वृक्षों को टेंडर पास करा के काट दिया और आपको बहुत सारे पैसे मिल गए जंगल से, बाद में आपको पता चलेगा कि आप किसी स्कैम में फंस रहे हो। उसी तरीके से मान लीजिए मान लीजिए बच्चों का कुछ स्कूल का एजुकेशन रिलेटेड कोई स्कीम है, कोई टेंडर है, जिसको पास करने से बच्चों को बहुत फ्री में पढ़ाई करने का अपॉर्चुनिटी मिलेगा। आपने अपने लोगों को जो पढ़े लिखे नहीं है उनको टीचर बना के भेज दिए, तो आपने मरकरी के पावर को मिसयूज़ कर लिया, तब से आपका डाउनफॉल शुरू हो जाएगा। क्योंकि कुंडली में लिखित तरीके से तो बुध उच्च का है, ठीक है, पर आपने उसको अंदर ही अंदर कैंसर की तरह खराब कर दिया, डैमेज कर दिया, ठीक है। इसी तरीके से मान लीजिए कि आपका शुक्र उच्च का है। शुक्र रिप्रेजेंट करता है फेमिनिन एनर्जी को, if you are a guy, ठीक है। शुक्र रिप्रेजेंट करता है लग्जरी को, ठीक है, और एंजॉयमेंट को, प्लेजर्स को, ठीक है। तो आप मान लीजिए कोई मल्टी मिलीनियर इंडस्ट्रियलिस्ट है और आपके पास बहुत सारा पैसा है, उस पैसे से आप जो शुक्र है, जो औरतें हैं, उनकी मदद कर सकते हो। आप उनको वकील दे सकते हो फ्री रेप केस फाइट करने के लिए। आप अपने पैसों से जो औरतें हैं जिनकी शादी नहीं होती पैसों की कमी की वजह से, आप उनको पैसा दे के शादी करवा सकते हो। पर आप क्या कर रहे हो, आप एक लड़की बाज बन गए हो। आप लड़कियों को देखते ही सोचते हो कि मैं इसको उठाऊंगा और भोग करूंगा, ठीक है। तो पहले तो आप कर लोगे क्योंकि आपका शुक्र उच्च का है, आपका नज़र जहाँ जाएगा कुछ ना कुछ करके अट्रैक्ट करके आप उस लड़की को बहला फुसला के आप अपने मज़े के लिए आप एक्सप्लॉइट कर लोगे। धीरे धीरे करके आपका शुक्र खराब होना शुरू हो जाएगा और जो आपका शुक्र खराब हुआ उसके बाद आप शारीरिक संबंध करने के योग्य नहीं रहोगे। आप किसी महिला से संबंधित घटना में फंस जाओगे, आपका नाम खराब हो सकता है, आप जेल भी जा सकते हो। तो ऐसे तरीके से जो ग्रह है, जैसे चंद्र माता को रिप्रेजेंट करता है, आपने अपने माता को टॉर्चर किया, आपका चंद्र उच्च का है पर राहु का एस्पेक्ट है उसके ऊपर, या शनि का एस्पेक्ट है उसके ऊपर, या राहु शनि के साथ बैठा हुआ है, आपको एक अच्छी माँ मिली पर आप अपने माता को एक्सप्लॉइट कर रहे हो, उनसे फाइनेंशियल हेल्प ले रहे हो, उनका प्रॉपर्टी हड़पने की कोशिश कर रहे हो, ये सारी चीज़ें आप जो कर रहे हो, इसके वजह से आपका चंद्र डाइल्यूटेड मैला हो रहा है, क्योंकि आपका मन मैला है, आपका चंद्र मैला हो गया। तो आपका चंद्र खराब, तो आपके सारे चंद्र के कारकत्व यानी कि कंफर्ट्स, ये सब चले जाएंगे, ठीक है। तो आपको देखना है कि आप जो अच्छे ग्रह है, जो उच्च के ग्रह है, जो ओन साइन के है, क्या आप इनके कारक तत्वों को खराब कर रहे हो, डैमेज कर रहे हो। अगर आप डैमेज कर रहे हो तो वो पूर्व पुण्य वाला साइकिल चलता जाएगा और जैसे ही वो साइकिल रुक गया ना, आप भी रुक जाओगे, यकीन कीजिए आप, ठीक है। अगला जो पॉइंट है वो ये है कि अब मान लीजिए कि आपके Kundli में किसी एक घर में बहुत सारे ग्रह बैठे हुए हैं। मान लीजिए कि सप्तम घर में चार ग्रह बैठ गए, राहु बैठ गया, शुक्र बैठ गया, बुध बैठ गया और चंद्र बैठ गया, ठीक है। अब आपका पूरा जो एनर्जी है वो बिजनेस की तरफ और रिलेशनशिप की तरफ जा रहा है। रिलेशनशिप, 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 नया रिलेशनशिप, और भोग करना है और बिजनेस बढ़ाना है, आप इसके पीछे भागते जा रहे हो। अब अगला जो पॉइंट है कि आपको देखना है कि क्या आपके Kundli में जो ग्रह है वो किसी एक घर में हद से ज़्यादा बैठ गए, ठीक है। यानी कि मान लीजिए कि दूसरे घर में राहु बैठ गया, बृहस्पति बैठ गया, बुध बैठ गया, शुक्र बैठ गया, ठीक है। तो हर वक्त आप पैसा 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 इसके बारे में सोचते जा रहे हो, ठीक है। आपका पूरा फोकस चला गया आपके खुद के पैसे के ऊपर, ठीक है। और आप भूल गए कि जो आठवां घर है, जो उसका ऑपोजिट है, वो आयु है, वो आपके इन-लॉस है, वो आपका इनहेरिटेंस है। आप इस घर को बर्बाद कर लेते हो, ठीक है। उसी तरीके से मान लीजिए कि आपके दशम घर में बहुत सारे ग्रह बैठ गए, ठीक है। आप, आपके दशम घर में राहु है, सूर्य है, मंगल है और बृहस्पति है, ठीक। तो बाहर के दुनिया में आप बहुत बड़ा एक नेता हो, सम्मानित आदमी हो, लोग आपको देखते कुर्सी से उठ के सलाम ठोकते हैं, इतने बड़े इंसान हो और आप पावर हंग्री बन गए हो। यानी कि हर समय आप सोच रहे हो कि आपको सत्ता, आपका जो पावर है, वो पोजीशन है, कैसे मिलता जाएगा, मिलता जाएगा। और ये सोचते सोचते आप उस घर के ऊपर इतना इन्वॉल्व हो जाते हो कि आप भूल जाते हो कि चौथा घर करके कुछ है, आपके प्रॉपर्टीज है, आपका मन का सुख है, आपका हार्ट का हेल्थ है, आपकी माता है, भूमि है, वाहन है, और आप इन चीज़ों को नेग्लेक्ट करना शुरू कर देते हो क्योंकि आपके ग्रह बैठ गए ना दशम घर में, तो आप बाहर की तरफ सोच रहे हो, ठीक है। ये सोचते सोचते क्या होता है, आप धीरे धीरे करके इतना ऑब्सेस्ड हो जाते हो उस घर के ऊपर कि आप नेगेटिव चीज़ें करना शुरू कर देते हो, आप बैलेंस आउट नहीं करते हो, ठीक है। तो आपको करना क्या है, आपको चौथे घर के चीज़ों को करना शुरू करना है, यानी कि खेती बाड़ी करो, माता का सेवा करो, अपना जो गाड़ी है, अपना जो घर है उसे संभाल के रखो, घर के लोगों को इंपॉर्टेंस दो, उनको चींटी की तरह ट्रीट मत करो क्योंकि आप बड़ा कुछ बन गए हो, ठीक है। ये करने से आपका कुंडली बैलेंस होगा, क्योंकि ये जो ग्रह है उसका वेट एक जगह ज़्यादा पड़ रहा है, दसवें घर का पलड़ा भारी हो रहा है, तो आपको चौथे घर में जाके फोर्सफुली जानबूझ के आपको एक्टिविटी करना पड़ेगा ताकि आपका कुंडली बैलेंस रहे, ठीक है। अगला जो पॉइंट है वो ये है कि आपको हम्बल रहना है और आपको पंच तत्वों का सम्मान करना है, ठीक है। हम्बल रहना यानी कि झुक के चलना, रेस्पेक्टफुल रहना, लोगों को सम्मान देना, चाहे वो किसी भी कदर के हो, गरीब हो या अमीर हो, ठीक है, आपको हम्बल रहना है। जैसे ही आपके सर के ऊपर अहंकार चढ़ जाएगा, प्राइड आ जाएगा कि मैं तो कुछ हूँ, और आप लोगों को छोटा करना शुरू कर दोगे, मिसट्रीट करना शुरू कर दोगे, वैसे ही आपका कुंडली, आपका सूर्य खराब हो जाएगा। और जैसे ही सूर्य खराब हो गया तो आपको अथॉरिटी, सम्मान और हाई पोजीशन मिलना बंद हो जाएगा। तो जितने भी हाई पोजीशन में चले जाओ, ह्यूमिलिटी को रखोगे तो लोग आपको राजा बनाएंगे, और अगर डिक्टेटर की तरह चलोगे तो आपका जो राज है वो लोग आके तोड़ेंगे, जो हो रहा है आजकल, ठीक है। अब पंच तत्वों को सम्मान देने का मतलब क्या है, ठीक है। हर चीज जो इस पृथ्वी में है वो पंच तत्वों से बना हुआ है, ठीक है। न म शी वा य, न अर्थ एलिमेंट, म वाटर एलिमेंट, शी फायर एलिमेंट, वा एयर एलिमेंट, या स्काई या ईथर एलिमेंट। ये जो पंच तत्व है अगर आप इन पंच तत्वों का सम्मान नहीं करोगे, आपके घर में पानी बहते जा रहा है, आप ब्रश किए जा रहे हो, या आपके घर के ऑपोजिट में कहीं पे एक नल में पानी टूट के निकलता जा रहा है जो कॉरपोरेशन का पानी है, और आपको फ़र्क नहीं पड़ता क्योंकि मेरे घर में तो पानी है, राइट। उसी तरीके से जो छोटा सा एक आग लग रहा है कहीं पे, आप उसको बुझा नहीं रहे हो क्योंकि वो मेरा काम नहीं है, मैं क्या करूं। और वही आग एक बहुत बड़ा एक जो सैलाब का रूप लेके वो किसी का घर उजाड़ देता है, किसी का जीवन अंत कर देता है। तो जो पोल्यूशन है, जो आकाश है, आप उसको पोल्यूट करते जा रहे हो, आप ऐसा गाड़ी चला रहे हो जो काला धुआं देता रहता है, और इसके वजह से जो बच्चे हैं वो सांस नहीं ले पा रहे, तो आपने अपना जो वायु तत्व है उसको डैमेज कर दिया, अग्नि तत्व डैमेज कर दिया, जल तत्व डैमेज कर दिया। आप भूमि में प्लास्टिक फेंकते जा रहे हो और पोल्यूशन डालते जा रहे हो, तो आपने अपना भूमि तत्व खराब कर दिया। और ये जो पांच तत्व है ना, यही बहुत इंपॉर्टेंट है आपके चक्रों को बैलेंस करने के लिए, ठीक है। अगर आपने इन पांच तत्वों को बैलेंस नहीं किया तो आपके जो चक्र है वो बर्बाद हो जाएंगे। और चक्र ही वो एनर्जी है जिसमें आपके जो Kundli के ग्रह है वो रोशनी के माध्यम से आपको एम्पावरमेंट देते हैं। आपके चक्र डैमेज हो गए तो जितना भी आप रतन पहनो, ये जेमस्टोन दस तो पहन लो, वो एनर्जी वो चक्र में जाएगा, पर वो चक्र ही डैमेज हो गया तो वो कैसे उस एनर्जी को ऊपर उठाएगा, ठीक है। तो आपको पांच तत्वों का सम्मान करना है। और अब हम आएंगे रावण पे। Think above and beyond Rahu's desire, ठीक है। जो एडम एंड ईव का स्टोरी है, ठीक है, उस स्टोरी में ईव को कहा जाता है कि इस एप्पल को बाइट मत करना, इस एप्पल इस एप्पल को मत खाना, ठीक है। बट जो आपके अंदर ये डिज़ायर आया कि चाहे जो हो जाएगा, मैं भगवान भगवान में नहीं मानता, मैं कर्म में नहीं मानता, मेरे में भय नहीं है, मुझे बस चाहिए, चाहिए ही चाहिए, पैसा चाहिए ही चाहिए, फिजिकल रिलेशनशिप चाहिए ही चाहिए, सम्मान चाहिए ही चाहिए, पावर चाहिए, पॉलिटिकल पावर चाहिए, मैं सबसे बड़ा हूँ, मुझे सबसे बड़ा होना है, ठीक है। उसी तरीके से रावण, उसके राहु ने उसे किसी पर इंसान के स्त्री के ऊपर बुरी नज़र डालने के लिए मजबूर किया। उसकी बहन भी गलत थी क्योंकि वो एक विवाहित आदमी के पास जाके कहती थी कि मुझे भी अपना पत्नी बना लो, ठीक है। तो ये जो काम वासना है, इस वासना के चक्कर में वो, वो राहु के चक्कर में पड़ गया। राहु के ऊपर सोच नहीं सका कि मेरा सब कुछ अच्छा है, मेरा राज्य अच्छा है, मेरा शरीर अच्छा है, मेरे बच्चे हैं, मेरा बहुत बड़ा एक एम्पायर है और कितने सारे लोग हैं, सब कुछ ठीक ठाक चल रहा है, मैं क्यों एक औरत के पीछे पड़ूं।
जो माँ समान है। तो उसने राहु के ऊपर जाके नहीं सोचा। हम सभी राहु के चक्कर में पड़ जाते हैं। एक डिज़ायर आता है, एक इच्छा आ जाती है, और चाहे वो पैसा हो या रुतबा हो या शौहरत हो या फिजिकल प्लेजर हो या जो भी हो, पावर हो, हम उसके पीछे पड़ जाते हैं, पड़ जाते हैं, पड़ जाते हैं। जितना मिलता है और चाहिए, जितना मिलता है और चाहिए, और चाहिए, और चाहिए। तो जो इंसान राहु के ऊपर जाके सोच नहीं पाता ना कि अब बस यहाँ मैं गलत जा रहा हूँ, यहाँ मुझे अपने आप को सही करना है, वही वो बर्बाद हो जाता है, वहीं से उसकी बर्बादी शुरू हो जाती है। और जो इंसान राहु के ऊपर जाके सोच पाता है, यानी कि बृहस्पति बन के सोचता है कि अरे यार मुझे जो मिलना है वो मिला, काफ़ी है, अब मुझे नहीं लगता कि मुझे किसी गलत तरीके से चीज़ों को लेना चाहिए, पाना चाहिए। अगर कोई मुझसे प्यार करती है तो मुझे उस प्यार को एक्सेप्ट करने का अधिकार है। मैं शादीशुदा हूँ और कोई मुझसे प्यार कर रही है, मैं उसको भी बढ़ा रहा हूँ कि अरे यार मैं वहाँ पे भी हूँ, यहाँ पे भी हूँ, गलत है, ठीक है। तो अल्टीमेटली आपको ये देखना है कि आपके कुंडली में राहु कहाँ है, राहु के ऊपर कौन से ग्रहों का एस्पेक्ट आ रहा है, कौन से ग्रह राहु को देख रहे हैं। अगर शुभ ग्रह देख रहे हैं और वो आपके लगन के लिए मित्र है, तो ये जो डिज़ायर है राहु का वो सही तरीके से मैनिफेस्ट होगा। यानी कि बृहस्पति ने देखा, शुक्र ने देखा, या बुध ने देखा, या चंद्र ने देखा, और ये आपके मित्र है। तो अगर मैलेफिक्स ने देख लिए तो आप सोचोगे कि अरे यार चलो कर लेते हैं चोरी, कौन पकड़ेगा हमें, चलो कर लेते हैं पॉलिटिकल स्कैम, कैसे पकड़े जाएंगे, इतना पैसा है कि भाग जाएंगे कहीं विदेश। तो राहु के ऊपर उठ के जब आप सोच पाओगे तब आप अपने अंदर के रावण को हरा पाओगे, तब आप अपने हॉरोस्कोप को डैमेज करना बंद करोगे। राहु के ऊपर जब उठ के सोचोगे, राहु अच्छा है पर बेलगाम घोड़ा यानी कि बेलगाम राहु सब कुछ बर्बाद कर देता है। एक इंसान का राहु पूरी दुनिया को तबाह कर देता है, ठीक है। तो ये जो मैंने आपको वीडियो बताया कि क्या आप अपने हॉरोस्कोप को डैमेज कर रहे हो, अगर आप अभी तक कर रहे हो, चाहे आप जितना भी नेगेटिव कर चुके हो, अभी भी समय है, जाग जाओ, अपने आप को बदलना शुरू कर दो, अपने गलतियों को कबूलना शुरू करो और रिफॉर्म करना शुरू करो खुद को। क्योंकि अगर आपने रिफॉर्म करना शुरू किया तो अभी भी जो छोटा सा थोड़ा बहुत पूर्व पुण्य बाकी है वो आपको बचा लेगा। मगर आपने अगर बोला कि मैं जो हूँ यही मैं हूँ और, और मैं किसी के लिए खुद को नहीं बदलूंगा, मैं लेता जाऊंगा लेता जाऊंगा, पर किसके लिए ले रहा हूँ मुझे खुद नहीं पता, तो फिर आपको बर्बाद होने से रावण की तरह कोई नहीं रोक सकता, कोई नहीं, भगवान भी नहीं, ठीक है। तो ये मैं कहना चाहता था। That's it for today.
अगर आपको वीडियो अच्छा लगा तो लाइक करो, नहीं अच्छा लगा तो डिसलाइक करो, क्योंकि मेरी गलती है, मैं आपको सेटिस्फाई नहीं कर पाया। और सब्सक्राइब करो अगर आपको मेरे चैनल का कंटेंट अच्छा लगा, और मैं हिंदी में भी वीडियोस बनाऊंगा ताकि बहुत सारे लोग ज्योतिष के रहस्यों को समझ सके। So that's it for today. Take care of yourself, take care of the elderly people and the stray animals, यानी कि आपके घर में जो बुज़ुर्ग है और आपके घर में और बिरादरी में जो जानवर है उसका ख्याल रखिए, अपना भी ख्याल रखिए। और एडियोस, जय हिंद, जय भारत, वंदे मातरम।